हलो फ्रेंड्स नमस्कार और स्वागत है आपका आपके अपने फेवरिट चैनल धहमान राजेश धहमान मैं आज हम इंटिग्रेशन करना सीखेंगे अंडरूट ओफ टैनेक्स प्लस अंडरूट ओफ कोटेक्स की तो सबसे पहले इसके लिए हम टैनेक्स और कोटेक्स को साइन में चेंज करते हैं साइन एंड कोटेक्स में तो साइनेक्स ओवर कोटेक्स अंडरूट प्लस कोटेक्स को लिखेंगे कोटेक्स ओवर साइनेक्स और उसके बाद इसका सिंप्लिफेशन करेंगे जब LCB ले लेंगे तो denominator में बचेगा under root sinex, under root cosex, उसको combine कर देंगे, अब under root cosex के साथ under root cosex को divide करेंगे, तो हमारे पास बचेगा under root sinex, under root sinex के साथ under root sinex को multiply करेंगे, तो ये मिलेगा sinex, इसी तरह से यहाँ under root sinex के साथ under root cosex और under root cosex को divide करेंगे, तो under root cosex मिलेगा, इसके अब हम एक substitution करेंगे sin x minus cos x is equal to t की अगर sin x cos x function plus में या minus में हो तो हम यह substitution कर लेते हैं तो जब इसकी और बीच में यहां पर multiplication हो तो हमारे लिए इस टाइब की substitution होती है अब इसको differentiate करेंगे तो sin x की differentiation मिलेगे हमें cos x cos x की मिलती है minus sin x तो यह plus sin x हो जाएगा फिर dx is equal to dt अब इसके बाद इसको square कर लेंगे तो इसका square करने के बाद हमें मिलेगा sin square x plus cos square x minus 2 sin x cos x is equal to t square अब यह देखेंगे sin square x plus cos square x यह 1 के बराबर होगा और minus 2 sin x cos x आगे 1 minus 2 sin x cos x is equal to t square फिर हम यहां से denominator हमें sin x cos x चाहिए है इसलिए हमें सिर्फ sin x cos x रखना है बाकी change कर देना है तो यह बनेगा इसको हम दूसरी side ले जाएंगे और इसको इज़र ले आएंगे 1 minus t square over 2 is equal to sin x cos x अब जो substitution की हमें वो a में डाल देंगे so a will be equal to यहां पर sin x plus cos x dx तो sin x plus cos x dx यह dt के बराबर हो जाएगा numerator और denominator में under root के साथ है sin x cos x तो sin x cos x under root के साथ ज़र आजएगा तो अब हम इसको लिखते हैं dt over अब जब हमने इसको substitute कर दिया यहां पर तो sin x cos x की value यहां गई under root के साथ थी अब under root 2 जो है इसको numerator में ले जाएगे तो यह बन जाएगा under root 2 फिर dt over 1 minus t square under root अब इसकी integration हमें पता है 1 minus t square की वो हती है sin inverse t under root 2 यहां से मिलेगा sin inverse t plus c उसके बाद हम under root t जो हमने substitution करके रखी है वो value put कर लेंगे यह आएगा हमारे पास t हमने substitute करके रखा था sin inverse minus cos x plus c और यही इसका answer है तो फ्रेंट्स यह था अज़ का वीडियो integration के उपर आपको वीडियो कैसा लगा comment box में comment करके जरूर कुता है अगर अच्छा लगा हो तो like करे अपने friends के साथ share करे अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो इसी तरह की mathematics वीडियो देखने के लिए subscribe करें आप हमें हमारे facebook page दिमान राजेस दिमान पे भी like और follow कर सकते हैं धन्यवाद